हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मैं हूं आपकी दोस्त shruti gupta. दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको हल्दी वाला दूध बनाना बताऊंगी, साथ ही हल्दी वाले दूध के फ़ायदे बताऊंगी। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि हमारे घर के बाहर एक बीमारी जिसका नाम है कोरोना वायरस, वो काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है। इसकी वजह से हम लोग काफ़ी दिनों से घर में ही बैठे हैं। लेकिन दोस्तों, इस बीमारी से हम तभी लड़ सकते हैं जब हम घर पर रहें और साथ ही हमारा इम्यूनिटी सिस्टम भी मजबूत हो। दोस्तों, हमारे घर में जो बड़े बुज़ुर्ग होते हैं वो अक्सर हमें सलाह देते हैं कि हमें हल्दी वाला दूध पीना चाहिए, खासकर जब हमें चोट लग जाती है या फिर हमें सर्दी खांसी जुकाम जैसी बीमारी हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, हल्दी वाला दूध बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है क्योंकि ये हमारे रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा देता है। तो चलिए दोस्तों, हम लोग इस वीडियो में देखते हैं कि आपको हल्दी वाला दूध कैसे बनाना है, साथ ही इसके कुछ फ़ायदे भी जानते हैं। दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है, इसलिए पूरा देखना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और दोस्तों, अगर पहली बार मेरे चैनल पे आए हो तो चैनल Subscribe कर लेना। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम लोग बना लेते हैं हल्दी वाला दूध। इसके लिए मैंने ले लिया एक बर्तन में एक गिलास दूध, क्योंकि मैं एक गिलास हल्दी वाला दूध बनाने वाली हूँ। तो इस दूध में मैं आधी चम्मच से कम या एक चौथाई से थोड़ी ज़्यादा हल्दी डाल रही हूँ। दोस्तों, आपको बहुत थोड़ी हल्दी डालनी है, ज़्यादा नहीं डालनी है, क्योंकि हल्दी का स्वाद कड़वा होता है। अगर ज़्यादा आपने हल्दी डाल दी तो ये आपके, आपको पीने में ना बहुत ज़्यादा मुश्किल पड़ जाएगी आपको। तो यहाँ पे मैंने हल्दी ऐड की। अब मैं ऐड कर रही हूँ एक चम्मच चीनी। दोस्तों, आप चीनी को अपने स्वाद के अनुसार ज़्यादा और कम भी कर सकते हो। मेरी सलाह होगी थोड़े कम ही चीनी लीजिएगा। फिर हल्का सा गुनगुना करना है, बहुत ज़्यादा उबालना नहीं है और गुनगुना ही हमें पीना है। जी हाँ, गर्म तो पी नहीं पाएंगे, आपको गुनगुना सेवन करना है, इसका ठंडा सेवन नहीं करना है। हमारा हल्दी वाला दूध बनके तैयार है। चलिए इसका सेवन करते हैं और जानते हैं इसके फ़ायदे। दोस्तों, हल्दी वाले दूध के एक नहीं अनेकों फ़ायदे हैं और शायद एक वीडियो में उन फ़ायदों को बताया भी ना जा सके, क्योंकि इतने सारे फ़ायदे हैं तो छोटे से वीडियो में कहाँ आ जाएंगे। तो कुछ फ़ायदे आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। दोस्तों, अगर आपके शरीर के अंदरूनी या बाहरी भाग में कहीं पे भी आपको चोट लग जाए तो आपको हल्दी वाला दूध पीना चाहिए। ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि ये जो हल्दी वाला दूध होता है इसमें एंटीसेप्टिक और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, जिससे कोई भी बैक्टीरिया नहीं पनपता और हमारी चोट बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। दोस्तों, अगर आपके शरीर में दर्द रहता है, आपको बदन दर्द रहता है, आपके कमर में दर्द रहता है, आपके हाथ पैरों में दर्द रहता है, तो आपको हल्दी वाला दूध पीना चाहिए, क्योंकि हल्दी वाले दूध में जो दूध होता है उसमें कैल्शियम होता है और कैल्शियम हड्डियों को मजबूत करता है और हल्दी जो होती है वो पेन किलर होती है और शरीर का जो दर्द होता है उसे खींच लेती है। तो आपको हल्दी वाला दूध पीना चाहिए। अगर आपके हाथ पैर या शरीर में दर्द रहता है तो आपको रात में सोने से पहले हल्दी वाले दूध का सेवन करना चाहिए।
दोस्तों, अगर आप बहुत जल्दी जल्दी बीमार पड़ते हो और आपका इम्यूनिटी सिस्टम जो है वो कमज़ोर है, आप में आप में इम्यूनिटी पावर की कमी है, तो आपको हल्दी वाला दूध पीना चाहिए। ये आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाएगी, आपके इम्यूनिटी पावर को बढ़ाएगी। वैसे भी आजकल जो बीमारी है कोरोना, उसे लड़ने के लिए हमें इम्यूनिटी पावर की ज़रूरत है, तो आपको हल्दी वाले दूध का रोज़ाना सेवन करना चाहिए। अगर आप सर्दी खांसी जुकाम से परेशान हैं तो आपको हल्दी वाले दूध का सेवन करना चाहिए। दोस्तों, स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम जो भी होती है वो बैक्टीरिया के कारण होती है और हल्दी वाले दूध में एंटीसेप्टिक और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो इन्फेक्शन, खुजली, मुहासे आदि के बैक्टीरिया को ख़त्म कर देते हैं। तो दोस्तों, हल्दी वाले दूध को पीने से हमारी त्वचा साफ, स्वस्थ और चमकदार दिखाई देती है। दोस्तों, हल्दी वाला दूध जोड़ों के दर्द में भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आप रोज़ाना इसका सेवन करते हैं तो गठिया, बाय, जकड़न और मांसपेशियों में दर्द जैसी समस्याएं दूर हो जाती है। दोस्तों, ब्लड शुगर के जो मरीज़ होते हैं उनके लिए हल्दी वाला दूध फ़ायदेमंद होता है, लेकिन अगर इसका सेवन करेंगे तो आपकी जो ब्लड शुगर है ना वो काफ़ी ज़्यादा कम भी हो सकती है। तो इसका सेवन तभी करें जब आप डॉक्टर से अच्छी सलाह ले लें। तो दोस्तों, ये थे हल्दी वाले दूध के फ़ायदे। I hope ये जो वीडियो है आप लोग के लिए यूजफुल हो, लेकिन आपको बता दें जहाँ पर किसी भी चीज़ का फ़ायदा है वहीं पर उसके नुकसान भी हैं। तो अगर आप कोई बड़ी बीमारी से जूझ रहे हो जैसे शुगर, ब्लड प्रेशर, इन सब से जूझ रहे हो तो इसका सेवन करने से पहले आपको डॉक्टर से सलाह ले लेनी चाहिए। दोस्तों, I hope आज का वीडियो आप लोग के लिए यूजफुल हो। यूजफुल हो तो लाइक एंड शेयर करना। इस वीडियो को लेकर कोई भी मन में सवाल है तो कमेंट्स बॉक्स में पूछ लेना, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी आपको। और दोस्तों, अगर आप भी कोई हल्दी वाले दूध का ऐसा कोई फ़ायदा जानते हैं जो दूसरों के काम आ सकता है, दूसरों के लिए यूजफुल होगा, तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर शेयर करना मेरे और मेरे व्यूवर्स के साथ। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर करिएगा। और हाँ दोस्तों, फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए तो चैनल को Subscribe कर लो, बगल में लगी घंटी बजा दो, घंटी के साथ आता है ऑल का बटन, उसे भी क्लिक कर देना ताकि आने वाली वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। फिलहाल दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।